हमारे किसान साथियों को नमस्कार। आज मैं आप लोगों को जानकारी देने वाला हूँ सोयाबीन के खरपतवार नाशक persuit के बारे में। इसकी जो निर्माता कंपनी है वो है बी ए एस एफ। अगर इसकी टेक्निकल की बात करें तो इमेजा थाइपर। इसका उपयोग कौन कौन से फसल में किया जाता है, टेक्निकल नाम क्या है, कौन कौन से खरपतवार को ख़त्म करती है, साथ ही साथ मात्रा व डोज क्या है, इसकी कीमत और सावधानियों के बारे में आज हम इस video में बात करने वाले हैं। तो किसान भाइयों, बी ए एस एफ निर्माता कंपनी का यह प्रोडक्ट persuit है जो कि बहुत ही असरदार खरपतवारों पर करती है। इसका उपयोग मुख्य रूप से सोयाबीन व दलहन एवं मूंगफली की फसल में ले सकते हैं। प्रिय किसान भाइयों, यह उत्पाद कौन-कौन से खरपतवारों को नष्ट करती है इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। यह उत्पाद दुधी, बोखना, जंगली चौलाई, मोथा, सावा, छोटी दुधी, पत्थरचट्टा, कंजरू, सावा को मारने में बहुत ही असरदार है। persuit इसका व्यापारिक नाम है और मार्केट इस और इसका टेक्निकल नाम इमेजा थाइपर दस परसेंट एस एल है। बात करें अगर इसकी मात्रा व डोज की तो 300 से 400 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका स्प्रे आपको करना है। डेढ़ सौ से 200 लीटर पानी में। अगर पंप की बात करें तो 10 पंप आपको एक एकड़ में लेना ही है। तो किसान भाई, यह आप लोगों को कौन-कौन सी सावधानी रखनी है इसके बारे में बात कर लेते हैं। यह हवा से विपरीत दिशा में छिड़काव न करें। इसका उपयोग करते समय कुछ खाएं नहीं। यह उत्पाद का हमेशा नेक्स्ट स्प्रेयर पर ही उपयोग करें तथा हाथ मुंह पर दस्ताने लगाएं एवं मुंह कुछ खाए पिए बगैर खेत में नहीं जाना है। धन्यवाद किसान भाइयों, video अच्छी लगी हो तो।